हम चाहते हैं पीबट— टिबल लगाना लेकिन excel to excel या एक्सर्ट टू आउट डेटाबेस तो हम पहले बात करते है एक्सल लगाना चाहते हैं तो उस केस में आपको एक ब्लैंक एरिया पर जाए जहां पर पिबट लेना है आपको एक नई फाइल के ब्लैंक एरिया में और पिबट टेबल पे क्लिक करें यही में आपको यहां दिखेगा इनीचे में कि पिबट यहां पे गेट पिबट फोर एक्स्टेंडर डीटा सोर्स उसके बाद यहां पे आप चूज कनेक्शन का उप्शन आएगा इस चूज कनेक्शन पे क्लिक करें ब्राउज पूर मोर पे जाएं और आप अपना एक्सल फाइल जो डिफरेंट लोकेशन मे आप ओके कर देंगे कर देंगे यहीं पे आपको पिवड आ जाएगी अप रफिवड लगा सकते हैं यह तो एक्सल टो एक्सल की बात हुई अगर आपका पिवड टेबल लगाना है किसी एक्सिस से डावत सर्स एक्सेहन फोर्स में जाएं, Choose Connections, Browse for More और यहां जहां पे आपके पास Access की फाइल है वहां Access की फाइल पे जाएं, Access की फाइल को Select करें और यहां पे अपना Data Select करें and OK करें आपका Pivot MS Access से लग जाएगा उसके बाद यहां जो है आप Pivot Table पे SQL Server से लगाना है तो SQL Server से भी आप लगा सकते हैं लेकि इसके लिए आपके system में SQL Server होना चाहिए SQL Server के लिए जिस्ट आपको new source पी क्लिक करना होगा, यहां से SQL Server next, यहां आपको अपना server का name देना पड़ेगा अब SQL Server का name कैसे पता चलेगा, जब SQL Server आप open करते हैं, database को connect करते हैं, वहीं पे आपको SQL Server का name दिखेगा बस यहां पेस्ट करना है next करना है, database करना है table select करना है, लेकि इसके लिए आपके system में SQL Server होना चाहिए, अगर SQL Server नहीं है, तो failure नहीं होगा SQL Server के अलाबा आप Oracle से भी कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, नहीं होगा